Hello student, welcome back to my channel. So student, आज के इस वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों के साथ एक न्यू वैकेंसी के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि FCI that means food corporation of India की है, जो कि ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है। तो इसके बारे में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाने वाली हूँ कि आप इस फॉर्म को कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कितनी पोस्ट आई हुई हैं, ठीक है, और एज लिमिट वगैरह कितनी होनी चाहिए, एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह। तो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करने वाली हूँ। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से ऑन कर देना, ताकि मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन वीडियो के अपलोड होते ही मिल जाए। ओके सो स्टूडेंट, इसमें जो कि FCI की वैकेंसी है, इसमें लगभग पाँच हज़ार प्लस पोस्ट आई हुई हैं। तो चलिए डिटेल में देख लेते हैं कि किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी आई हुई है और उन सभी के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, ठीक है। सो स्टूडेंट, चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं जो कि है फर्स्ट में जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी, जो कि सिविल इंजीनियरिंग की है। तो आप इसमें जैसा कि देख सकते हैं, इसमें टोटल जो है ट्वेंटी टू पोस्ट आई हुई हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं, और इसके लिए आपकी मैक्सिमम एज जो है वो ट्वेंटी एट ईयर होनी चाहिए एंड आपकी मिनिमम एज जो है वो एटीन ईयर होनी चाहिए। एटीन तो ऑब्वियसली कंप्लीट ही होना चाहिए, बट अगर मैक्सिमम जो है अट्ठाईस तक आप हैं तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सैलरी की बात करें तो सैलरी इसमें आपकी चौंतीस हज़ार से एक लाख तीन हज़ार चार सौ तक आपकी इसमें सैलरी जो है वो हो सकती है। एंड नाउ अगर हम बात करें नेक्स्ट पोस्ट के लिए, जो कि है ये भी जूनियर इंजीनियर की है, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है। तो इसमें टोटल एट पोस्ट आई हुई हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और सैलरी इसमें आपकी सेम रहने वाली है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि है आपकी Stenographer की, ठीक है। तो Stenographer के लिए टोटल फोर्टी थ्री पोस्ट आई हुई हैं, ठीक है, और इसमें आपकी मैक्सिमम एज जो है वो ट्वेंटी फाइव ईयर होनी चाहिए और मिनिमम एटीन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। एंड सैलरी की बात करें तो सैलरी इसमें आपकी जो है तीस हज़ार पाँच सौ से अट्ठासी हज़ार एक सौ तक आपकी इसमें सैलरी जो है वो हो सकती है, ठीक है। एंड नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि एजी यानी कि असिस्टेंट जनरल की है, जो कि असिस्टेंट जनरल थर्ड की है, तो इसमें जो है टोटल आप जैसा कि देख सकते हैं चार सौ छत्तीस पोस्ट आई हुई है, ठीक है। और आप इसमें कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं, S C, S T, O B C, W S वगैरह के लिए, यू आर वगैरह के लिए कितनी पोस्ट आई हुई है। तो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप उस अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट आई हुई हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें हाई अमाउंट में जो है यू आर की पोस्ट आई हुई है जो कि वन नाइन्टी है, ठीक है। एंड अगर इसमें मैक्सिमम एज की बात करें तो मैक्सिमम एज आपकी जो है ट्वेंटी सेवन ईयर होनी चाहिए। एंड सैलरी की बात करें तो सैलरी इसमें अट्ठाईस हज़ार दो सौ से seventy nine thousand two hundred तक आपकी इसमें सैलरी जो है वो हो सकती है, ठीक है। एंड नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि आप जैसा कि देख सकते हैं ए जी यानी असिस्टेंट जनरल की जो है थर्ड की है, ये जो मैंने अभी बताई वो जनरल की थी। अकाउंट्स की है, अकाउंट्स की बात करें तो इसमें अकाउंट्स की पोस्ट जो है 142 पोस्ट आई हुई है, ठीक है। एंड एज लिमिट वगैरह आपकी इसमें सेम रहने वाली है। एंड टेक्निकल की बात करें तो इसमें 611 पोस्ट आई हुई हैं। एंड नेक्स्ट पोस्ट जो कि असिस्टेंट जनरल डिपार्ट की है तो इसमें टोटल एक हज़ार तिरसठ पोस्ट आई हुई हैं, ठीक है। और अगर नेक्स्ट बात करें जो कि हिंदी की है तो इसमें टोटल थर्टी सिक्स पोस्ट आई हुई हैं। एंड अगर इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल इसमें दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी पोस्ट आई हुई हैं, ठीक है। तो ये जो अभी बात की मैंने, ये तो हो गया नॉर्थ नॉर्थ जोन की, ठीक है। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं जो कि आपकी साउथ जोन की आ जाती है, तो इसमें भी आप देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट आई हुई है, सारी वैकेंसी डिटेल वाइज देख सकते हैं। तो इसमें आप जैसा कि देख सकते हैं साउथ की होगी और ईस्ट जोन की हो गई। ईस्ट जोन में कितनी वैकेंसी आई हुई है, टोटल सात सौ अड़सठ पोस्ट आई हुई हैं। एंड वेस्ट जोन की जो है सात सौ तेरह पोस्ट आई हुई है। एंड नॉर्थ ईस्ट जोन की बात करें तो इसमें टोटल एक सौ पचासी पोस्ट आई हुई हैं, ठीक है। एंड नाउ क्वालिफिकेशन की बात करें तो JE यानी सिविल इंजीनियरिंग के लिए जिसका पोस्ट कोड ए है, तो इसके लिए आपकी जो है डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। एंड नेक्स्ट पोस्ट आती है जो कि इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की है, तो इसमें इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल से आपका जो है डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट जो कि है Stenographer की, तो इसके लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। एंड इसके साथ साथ आपकी जो है टाइपिंग स्पीड जो है फोर्टी डब्ल्यू पी एम होनी चाहिए एंड स्टेनोग्राफी जो है वो एट्टी डब्ल्यू पी एम होनी चाहिए, ठीक है। एंड नेक्स्ट पोस्ट जो कि ए जी जनरल की है, तो इसके लिए भी आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से, और इसके लिए पोस्ट कोड जो है वो डी है। एंड नेक्स्ट पोस्ट जो कि अकाउंट्स की है, तो इसमें भी आपका ग्रेजुएट होना चाहिए और इसके साथ साथ आपको कंप्यूटर में नॉलेज भी होनी चाहिए, ठीक है। एंड नेक्स्ट पोस्ट जो कि टेक्निकल की है, तो इसका पोस्ट कोड एफ है, तो इसके लिए आपका बीएससी कंप्लीट होना चाहिए एग्रीकल्चर से, या फिर आपका जो है बीएससी कंप्लीट होना चाहिए बॉटनी, जूलॉजी या फिर बायोटेक्नोलॉजी से, या फिर बायोकेमिस्ट्री से, या फिर माइक्रोबायोलॉजी से, और या फिर फूड साइंस से। और अगर आपने बीटेक किया है तो बीटेक भी आप जैसा कि देख सकते हैं, अगर आपने फूड साइंस से आपने बीटेक किया है तब जो है इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, या फिर आपने फूड साइंस से एंड टेक्नोलॉजी से बीटेक किया है तब भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, या फिर आपने एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की है, या फिर आपने बायोटेक्नोलॉजी से जो है इंजीनियरिंग की है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। और आपको इसके साथ साथ कंप्यूटर में नॉलेज भी होनी चाहिए, ओके। एंड नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि डिपॉट की है, तो इसके लिए भी आपका बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए और आपको जो है कंप्यूटर में नॉलेज होनी चाहिए। एंड नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि ए जी थर्ड हिंदी की है, तो इसमें आपका जो है आपको ट्रांसलेशन आना चाहिए और इसके साथ जो है आपका मतलब हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेशन आना चाहिए और आपका सर्टिफिकेट भी होना चाहिए डिप्लोमा कोर्स का, ठीक है। तो अगर आपके पास ये एलिजिबिलिटी तो, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, ओके। और मैं आप लोगों को बता दूं, ये पीडीएफ मैं आपको Telegram चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगी, तो वहाँ से भी आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। एंड now चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसमें आपका जो है दो टाइप के एग्ज़ाम होंगे, phase first and phase second में। तो आपका फेज फर्स्ट एंड सेकंड का सिलेबस वगैरह क्या रहने वाला है, तो ये आपका हो जाएगा फेज फर्स्ट का सिलेबस जो कि सभी का जो है सेम रहने वाला है। एंड फेज़ सेकंड की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं फेज़ सेकंड में किस पोस्ट के लिए कितने पेपर होने वाले हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि फेज सेकंड में जो है जूनियर इंजीनियर के दो पेपर होने वाले, paper first and paper second, ठीक है। और आप ये सारी चीज़ देख लीजिएगा। और स्टेनो के लिए जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पेपर थर्ड ओनली लिखा हुआ है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ इसका मतलब क्या है। तो आप यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं पेपर फर्स्ट में क्या दिया हुआ है, इसकी मतलब जैसे कि देख सकते हैं 120 मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 120 मार्क्स के रहेंगे, यानी कि एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का रहने वाला है और इसके लिए आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा। एंड नेक्स्ट जैसा कि देख सकते हैं पेपर सेकंड में जो कि आपको 60 मल्टीपल क्वेश्चन दिए जाएंगे और इसके लिए 120 मार्क्स आपको दिया जाएगा, यानी कि दो नंबर का क्वेश्चन रहने वाला है और इसके लिए आपको 60 मिनट का टाइम दिया जाएगा। एंड पेपर थर्ड में आप जैसा कि देख सकते हैं 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 120 मार्क्स का रहने वाला है और 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो आप जो है जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप उस अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपका फेज सेकंड में कौन-कौन सा पेपर होने वाला है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। बट अगर कोई भी क्वेरी है तो आप हमें comment सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। तो आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं पेपर फर्स्ट का सिलेबस क्या रहने वाला है और पेपर सेकंड का, ठीक है, और पेपर थर्ड का वगैरह, थर्ड वगैरह का, तो सारी चीज़ें आप सिलेबस जो है देख सकते हैं डिटेल में, ठीक है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं पेपर थर्ड का सिलेबस क्या रहने वाला है, जो कि ये जो है स्टेनो के लिए है, स्टेनो वाले बच्चों के लिए, जो भी स्टेनो की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनका सिलेबस ये रहने वाला है। उसमें सिर्फ एक ही पेपर होने वाला है, यानी फेज़ सेकंड में, फेज फर्स्ट का होगा, फेज सेकंड में आपका एक ही पेपर, जो कि ये वाला पेपर थर्ड का रहेगा, ठीक है। एंड स्टेनो का एग्ज़ाम आप क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। तो आप जैसा कि देख सकते हैं स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद डीवी वगैरह हो जाएगा, ओके। एंड स्टूडेंट आप लोग इसका एग्जामिनेशन सेंटर भी देख सकते हैं। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप उस अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपके नियर बाई में कौन सा एग्जामिनेशन सेंटर रहने वाला है, तो आप उस अकॉर्डिंग आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो फिल कर सकते हैं, ताकि आपको एग्ज़ाम देने में ईजिली रहे, कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आप आराम से जल्दी से पहुंच जाएं, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ मैं अभी आपको बता रही थी पोस्ट के बारे में, तो मैं आपको बता रही थी कि नॉर्थ जोन की कितनी पोस्ट आई हुई है, साउथ जोन की कितनी पोस्ट आई हुई है।
तो अगर आपको नहीं पता है कि नॉर्थ जोन में कौन-कौन से स्टेट आते हैं तो आप देख सकते हैं कि नॉर्थ जोन में कौन-कौन से स्टेट आ रहे हैं, साउथ जोन में कौन से स्टेट आ रहे हैं। तो आप जिस भी जोन में, जोन से बिलोंग करते हैं आप उस अकॉर्डिंग अपना एग्जामिनेशन सेंटर फिल कर सकते हैं और अपनी देख सकते हैं कि किस जोन में कितनी पोस्ट आई हुई हैं, तो आप उस अकॉर्डिंग जो है आप देख सकते हैं और फॉर्म फिल कर सकते हैं। एंड एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के मेल कैंडिडेट के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस है और जो एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और जो फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और जो एक्स सर्विस मैन वगैरह हैं उनकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं होगी, यानी उनको कुछ भी एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करना होगा। सिर्फ ओबीसी और यूआर एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के मेल कैंडिडेट को five hundred rupees application fees pay करना होगा। एंड फ्रेंड, आप लोग अगर इस फॉर्म में एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को सिक्स सितंबर 2022 से टेन अक्टूबर 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। सो फ्रेंड, थैंक यू.